सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल intradayguide को, बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए।
हे गाइस, बहुत बहुत स्वागत है आपका intradayguide पे। मैं हूं आपका दोस्त Shivansh bhasin. तो गाइस आज हम बात करेंगे एक ऐसे स्टॉक के बारे में जिसने एक inverse head and shoulder pattern और एक बटरफ्लाई पैटर्न बनाया है। सो गाइस, ये दो पैटर्न आज मैं आपको इस bharat forge के अंदर आपको दिखाने वाला हूँ। ये दो पैटर्न आप समझ भी जाएंगे तो आप अपने तरीके से अपने स्टॉक्स को फाइंड कर सकते हैं कि जब आपको अगर खुद ट्रेड लेना हो तो आप खुद भी ट्रेड ले सकते हैं। इन दो के बेसिस में मैं आपको तो बटरफ्लाई पैटर्न बहुत पहले भी समझा चुका हूँ, सन फार्मा में भी आपको दिखाया था और उसका टारगेट भी हमारा हिट हो गया था। पर इस तरीके से मैं अब आपको bharat forge में भी लेकर चल रहा हूँ। इसमें दो पैटर्न बने हैं, डेली चार्ट में एक बना है और आर्ली चार्ट में एक बना है गाइस। तो ये दोनों पैटर्न जब कंप्लीट होंगे तो आपको एक अपने आप टारगेट पता चल जाएगा, अपने आप एक स्टॉप लॉस पता चल जाएगा और कैसे हमें इस स्टॉक में मिला, कैसे कौन सा पैटर्न बना है। तो गाइस इस वीडियो के साथ बने रहिएगा, आपको बहुत सी नॉलेज मिलेगी और खास आपको ये स्टॉक भी मिल रहा है जो आप 15-20 दिन के लिए या इस एक्सपायरी के लिए इस bharat forge को बाय करके चल सकते हैं इस टारगेट के लिए, और ये आपको अच्छे खासे रिटर्न दे जाएगा गाइस। तो गाइस ये आपको मैं सिर्फ 15-20 दिन के लिए बता रहा हूँ कि 15-20 दिन में हम ये टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। आने को तो ये 3-4 दिन में भी आ सकता है गाइस, पर इसका ड्यूरेशन का हम कुछ अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। पर अगर हम जिस तरीके से देखेंगे वो पैटर्न बनने में कितनी देर लगी है, उतने टाइम ही लगेगा इसका टारगेट आने में। तो गाइस सबसे पहले मैं आपको एक अपना बताता हूँ कि सबसे पहले inverse head and shoulder daily charts में कैसे बना है। सो गाइस मैंने यहाँ पर एक लाइन लेकर रखी हुई है, मैं ये लाइन यहाँ पर अटैच कर देता हूँ। ये आप लाइन देख रहे होंगे, ये आपको लाइन दिख रही है। मैं अब आपके लिए एक आपको inverse and head and shoulder pattern बना के दिखाता हूँ कि बना कैसे है। सो गाइस आप यहाँ पर देखिएगा आराम से, ये देख सकते हैं, ये एक ट्रायंगुलर बना, ये हेड बना है और ये एक शोल्डर बना है गाइस, ये है। अब आप देख सकते हैं कि ये एक W plus W बना है। तो आप देख सकते हैं ये इसका एक शोल्डर हुआ, ये इसका हेड हुआ, ये इसका शोल्डर हुआ। इसका मतलब ये है कि ये इस लेवल को अगर ये तोड़ता है, यानी कि इसका जो लेवल आ रहा है 670 के लेवल को अगर ये bharat forge तोड़ के ऊपर निकलता है तो हमारे लिए एक क्लियर ब्रेकआउट आएगा बाय सिग्नल के लिए।
बाय सिग्नल के लिए ब्रेकआउट आएगा तो अब आप देख सकते हैं यहाँ पर इसने एक नीचे गिरावट आई, फॉल आया, एक अप मूव आई, इसको ब्रेक नहीं कर पाया, फॉल आई, अप मूव आई, ब्रेक नहीं कर पाया, फॉल आई, अप मूव आई। अब इसने इसको ब्रेक करा है। इस लेवल को ब्रेक करने का मतलब ये हुआ कि इसमें हेड एंड शोल्डर पैटर्न बना है। हेड एंड शोल्डर पैटर्न का मतलब ये होता है कि आप ऐसे देख सकते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ, ये आप देख सकते हैं, ये इसका शोल्डर हुआ जो इसका Top है, ये जो Top है ये हेड हुआ और ये जो इसका Top है ये शोल्डर हुआ। अब ये मैंने ऐसे एक लाइन खींच दी है, जैसे आप देख सकते हैं ये लाइन हो गई है। अगर ये इसको ब्रेक करके ऊपर निकलता है कोई फायदा नहीं है, इसको ब्रेक करके ऊपर निकलता है कोई फायदा नहीं है। अगर ये इसको तोड़ के नीचे जाता है तो हमारे लिए सेल सिग्नल बनता है। ये एक जो लॉन्ग टर्म, ये जो एक बहुत बढ़िया सपोर्ट का काम कर रहा था, इसको अगर तोड़ के नीचे जाता है तो ये हमारे लिए एक नेगेटिव बात होती है, हमें इसे शॉर्ट करना होता है। पर जिस तरीके से आपको चार्ट्स में दिख रहा है कि यहाँ पर इसने उल्टे तरीके से यानी कि इन्वर्स तरीके से हेड एंड शोल्डर बनाया है, इसका यही मतलब है कि यहाँ से इसने इसको ब्रेक करा है। अब यहाँ से एक अच्छा खासा अपमूव आ सकता है। अब अपमूव आ सकता है, अपमूव का इसका टारगेट क्या बन सकता है? अब इसका जो टारगेट बन सकता है गाइस, इसका जो टारगेट हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं जो बनना चाहिए वो होना चाहिए जो इसका डिफरेंस है। इसका डिफरेंस का मतलब है जो इसका हेड का जो बॉटम है, हेड का जो ये हेड का हम बॉटम कहेंगे और ये हम इसका Top कहेंगे। तो जो Top से बॉटम का बीच में डिफरेंस है उतना हम एक टारगेट एक्सपेक्ट करते हैं। यानी कि अगर मैं इसका बॉटम देखूं जो है 600 के करीब और इसका जो ये लेवल है ये है 670 के करीब, यानी 70 पॉइंट्स का हम टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं इस bharat forge के अंदर। अब हम ये तो कह नहीं सकते कि कंटिन्यूसली जाएगा, क्योंकि कोई भी मार्केट में कंटिन्यूसली कोई स्टॉक ऊपर नहीं जा सकता, तो ये ऊपर कंटिन्यूसली एक साथ नहीं जाएगा। यानी कि अगर हम 70 पॉइंट प्लस करें यानी कि 730 तक के लेवल तक ये जा सकता है, हो सकता है ये 720 तक भी जा सके। अब इसमें कुछ हर्डल्स भी आएंगी, अब वो हमें हर्डल फाइंड करनी है कि इसके बीच के अंदर हर्डल कौन सी कौन सी आएगी। सबसे पहले तो हमने जो इसमें लगाया है 200 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज लगाया है, जो आप देख सकते हैं कि 695 के अराउंड आपको दिख रहा है। तो गाइस 695 यानी कि यहाँ से कुछ 25 पॉइंट्स का आपको डिफरेंस दिख रहा होगा। 25 पॉइंट्स तक तो ये ऊपर अपमूव दिखा सकता है। उसके बाद हम जो एक्सपेक्ट कर सकते हैं अगर इसको ब्रेक करता है तो 730 के लेवल आ सकते हैं। अगर हम इस मूविंग एवरेज को फॉलो नहीं करते हैं और अब हम एक दूसरे की तरफ जाते हैं कि हमें दूसरा टारगेट एक्सपेक्ट करना है, वो कहाँ बन सकता है, तो मैं अब आपको आली चार्ट्स में लेकर चल रहा हूँ। आपको मैं यहाँ पर आली चार्ट ओपन करके दिखा दिया। आपको मैं आली चार्ट में अब दिखाता हूँ कि क्या बन रहा है यहाँ पे। ये एक एक्यूरेट नहीं बन रहा है, पर ये हम कह सकते हैं कि बहुत बढ़िया तरीके से तो नहीं बन रहा है, पर ये एक पैटर्न बन रहा है। वो पैटर्न अगर आप समझ जाएंगे तो आपको पता लग जाएगा कि किस तरीके का पैटर्न है गाइस।
अब आप देख सकते हैं, मैंने आपको अपनी पिछली वीडियोस में भी बताया था सन फार्मा के बारे में, जिसमें एक बटरफ्लाई पैटर्न बना था। गाइस बटरफ्लाई पैटर्न बहुत अच्छा पैटर्न होता है, बहुत एक्यूरेट पैटर्न होता है, और अगर वो एक्यूरेट पैटर्न बन जाता है और वहां से एक फॉल आ जाती है गाइस, तो उसका टारगेट इमीडिएटली एक हमें मिल जाता है कि हमारा टारगेट वहां पर हिट हो जाता है। गाइस ये मैं आपको नहीं कह सकता कि एक एक्यूरेट बना है, पर हम एक अगर एस्टीमेट टारगेट लेकर चलते हैं, क्योंकि हमारा एक पैटर्न से हमें पता चल गया कि वो एक क्लियर ब्रेकआउट है, पर अगर हम इसको भी ब्रेकआउट मान के चलते हैं तो ये आप देख सकते हैं, मैं आपके लिए एक बना देता हूँ। ये आप देख सकते हैं, मैंने ये यहाँ पर एक बटरफ्लाई पैटर्न बना रहा हूँ। आपको एक अभी बनते भी नहीं दिखेगा क्योंकि अभी बटरफ्लाई पैटर्न कंप्लीट नहीं हुआ है। ये स्टॉक हम कह रहे हैं कि ये जा सकता है कितना, 730 तक, ये मैंने यहाँ पर मार्क कर दिया। अब ये आपको लग रहा है डब्लू बना है, पर डब्लू नहीं बना। अगर हम इसके टॉप्स को मैच करेंगे, आप देख सकते हैं, अगर आप ऐसे टॉप्स को मैच करेंगे तो ये आपको एक बटरफ्लाई बनते हुए दिखेगी। ये एक्यूरेट नहीं बनी है क्योंकि अभी एक एक्यूरेट चार्ट नहीं इसमें मिला है, पर हम कह सकते हैं कि एक बटरफ्लाई पैटर्न बनते हुए हमें दिखने को मिलती है। तो गाइस अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें हम कंफर्म कैसे करेंगे कि ये कितनी ऊपर तक जा सकता है। गाइस हम वो भी पता लगा सकते हैं कि ये कितनी ऊपर तक जा सकता है। इसके लिए हमें एक फिबोनाची रिट्रेसमेंट की जरूरत पड़ेगी। मैं आपके लिए फिबोनाची का रिट्रेसमेंट लगा देता हूँ, आप वहां पर देखिएगा। ये जो जिससे बनना शुरू करा, जिस लेवल से पैटर्न बनना शुरू करा, उसके बॉटम तक फिबोनाची ड्रॉ कर देंगे हम। यहाँ से हमने यहाँ तक फिबोनाची ड्रॉ कर दी है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको 161.8% का रिट्रेसमेंट लेवल दिख रहा है, यानी कि यहाँ तक इसके जाने की प्रोबेबिलिटी है, यहाँ तक पॉसिबिलिटी है कि ये 705 तक तो जा सकता है आराम से। अब आपके पास दो चीजें आ गई है, दो टारगेट आपको आराम से मिल चुके हैं। गाइस सबसे पहला टारगेट आपको मिल चुका है 695, उसके बाद आपको टारगेट मिल चुका है 705, और उसके बाद जो एक इनवर्स हेड एंड शोल्डर से पैटर्न निकल के आ रहा है 730 का। सो गाइस अगर आप इसमें फॉर एग्जांपल 100 क्वांटिटी बाय करते हैं तो आप हर एक टारगेट में से अपनी थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी को एग्जिट करते रहिएगा कि आपको ये ना हो कि वो एक टारगेट से नीचे गिर जाए या दूसरे टारगेट से नीचे गिर जाए तो आपको लॉस झेलना पड़ जाए या अगर आपको कम प्रॉफिट हो। तो गाइस इस अपने स्ट्रैटेजी के साथ वर्क करेंगे तो आप हमेशा प्रॉफिट में रहेंगे। गाइस अब हम पहली बात करते हैं, ये एक अच्छे तरीके का पैटर्न क्यों नहीं बना। गाइस ये जो पैटर्न है मैं अब आपको दिखाता हूँ वापस एक बार बना के, आप समझ जाएंगे कि मैं आपसे कहना क्या चाहता हूँ। ये हमने Top को मैच करा, ये हमने बॉटम को मैच करा। अब जो इसका ये लेवल होना चाहिए, ये इस इस टॉप के ऊपर निकल रहा है। ये आप देख सकते हैं, ये ऊपर ऊपर नहीं निकलना चाहिए, ये इसके नीचे बनना चाहिए, यानी कि इसके कुछ इस अराउंड, यानी कि इस टॉप तक बन सकता है तो कोई नहीं, पर इसके नीचे ऊपर नहीं जाना चाहिए। पर अब आप देख सकते हैं कि ये इसके ऊपर चला गया। मैं आपको दिखा देता हूँ, आपको यहाँ पर दिखाता हूँ, आप ये देख सकते हैं, ये आपको लाइन दिख रही होगी, ये जो शेडो बनी हुई है, ये शेडो इसके ऊपर निकल गई है। हम वैसे अर्ली चार्ट्स में इसको कंसीडर करते हैं, पर हम कह सकते हैं कि ये क्लियर तरीके का बटरफ्लाई पैटर्न नहीं है, पर ये एक तरीके का बटरफ्लाई पैटर्न है जिससे हम एक एस्टिमेट टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये टारगेट बन सकता है। तो गाइस एक bharat forge है जो मैंने आपके लिए चुन के लाया हूँ आज के लिए, जो अगर आप इसे बाय करेंगे तो आप अच्छा खासा रिटर्न इसमें कमा सकते हैं। तो गाइस एक बार इसे बाय करके चलिए। और 670 के लेवल पे भी आज ये आया था, और अगर आप इसे बाय करते, कल भी इसके अंदर आया था, तो आप यहाँ से 70 पॉइंट्स तक का टारगेट एक्सपेक्ट आराम से कर सकते हैं। तो गाइस आज की ये मेरा स्टॉक था, कल मैं आपके लिए नए स्टॉक्स लेकर आऊंगा। मिलता हूँ आपसे कल एक नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।